हेलो बच्चों, आज हम करेंगे EVS का chapter third, water O' water. I will wash my face with water, said Munna to his nani. Munna ने अपनी नानी से कहा कि मैं अपना चेहरा पानी से धोऊंगा। We all quench our thirst with water. Quench होता है बुझाना, थर्स्ट होते हैं प्यास। हम सभी प्यास पानी से बुझाते हैं। We are all alive because of water, और हम सब पानी की वजह से ही जिंदा है। Water has been with us for ages, its story can fill so many pages. पानी हमारे साथ बहुत पुराने समय से है और अगर हम पानी के बारे में उसकी कहानी को लिखना शुरू करते हैं तो उसमें बहुत सारे पेजेस भर जाएंगे। Somewhere it is dew, somewhere it is snow. कहीं पर ये ओस के रूप में है, ड्यू होता है ओस, और कहीं पर ये स्नो बर्फ़ के रूप में है। Steam is also water as you know, और जो भाप होती है वो भी पानी ही है। स्टीम का मतलब होता है भाप। Water has form so many, पानी की बहुत सारी फॉर्म्स होती हैं। फॉर्म्स होती है जैसे कि लिक्विड, गैस, सॉलिड, इन सब फॉर्म में पानी हमें मिलता है। That is what say my nani, ये सब मुझे मेरी नानी ने बताया है। The river flow, the waterfall sing, नदियाँ बहती हैं, वाटरफॉल्स गाते हैं। And water swell in lakes and spring, और पानी बढ़ता है झीलों और झरनों में। Life on earth it has brought, water field and life they got. धरती पे जो लाइफ है वो पानी ही, ही लाया है। पानी जब हम खेतों में देते हैं तो वहाँ पे जो अनाज, जो फसल उपजती है उसे ही इंसान और जानवर खाते हैं। But when the water breaks in flood, flood होता है जब बाढ़ आती है। Great misfortune it always work, तो मिसफॉर्चून होता है बुरी किस्मत। तो जब बाढ़ आती है तो ये हमेशा ही बहुत ज़्यादा बुरा होता है। ये पोएम लिखी है श्री प्रसाद ने। आगे चलते हैं। Do you know any poem और song on water? Recite it in the class. अगर आपको वाटर के बारे में कोई पोएम या कोई सॉन्ग आता है तो उसको अपनी क्लास में आप लोगों को सुनाना है। Which are the place mention in the poem where we find water? इस पोएम में जो हमें प्लेस बताए गए हैं जहाँ पे हमको पानी मिलता है वे आपको बताने हैं। रिवर, वाटरफॉल्स, लेक, स्प्रिंग, ये सब जगह बताई गई है पोएम में जहाँ पे पानी मिलता है।
Tick the activities for which water is needed. और आपको अब इस, ऐसी एक्टिविटी पे टिक करना है जिसमें पानी की ज़रूरत होती है। वे कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं? टू रो अ बोट, एक बोट को चलाने में हमको पानी चाहिए। टू मेक अ टी, चाय बनाने में। टू नीड डो, आटा गूंदने में। टू पेंट पिक्चर, पिक्चर को पेंट करने में। टू ग्रो प्लांट, प्लांट्स होते हैं उनको ग्रो करने में पानी की ज़रूरत होती है। Name any four activities which you can do without water. अब आपको चार एक्टिविटीज़ बतानी है जो आप पानी के बिना कर सकते हैं, जैसे स्टडिंग, वॉकिंग, डांसिंग, सिंगिंग और भी बहुत सारी है बच्चों, आप अपनी तरफ से भी कुछ भी लिख सकते हैं। You can not do without water, और ऐसी एक्टिविटीज़ जो आप बिना पानी के नहीं कर सकते। Washing cloth, bathing, watering plant, swimming, ये एक्टिविटीज़ तो बिना पानी के नहीं हो सकती हैं। आगे चलते हैं। Arrange the following on the basis of amount of water that is needed for each of the activities. यहाँ पर आपको कुछ एक्टिविटीज़ दी गई है जिन्हें आपको अरेंज करना है। जिस अमाउंट में पानी उनमें यूज़ होता है उस अमाउंट से, उस बेसिस पे आपको इनको अरेंज करना है। Begin with the activity that needs the most water. जिस एक्टिविटी में सबसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है उससे आपको शुरुआत करनी है। इसमें फर्स्ट नंबर पर आएंगे टू Water द फील्ड। जब खेतों में पानी डालते हैं तो उसमें बहुत सारा पानी ज़रूरत होती है। सेकंड नंबर पे क्लीन द हाउस, उससे कम पानी हमें किस में चाहिए? घर को साफ़ करने में। और उससे कम टू बाथ, नहाने में। उससे कम टू ड्रिंक, पीने में। और उससे कम टू नीड द डो, आटा गूंदने में। Next, in the poem you read about rivers, waterfalls, lakes and spring. इस पोएम में हमने किस बारे में पढ़ा है? हमने पढ़ा है रिवर्स के बारे में, वाटरफॉल्स, लेक्स एंड स्प्रिंग्स के बारे में। We get water from all these places. हमें इन सब जगहों से पानी मिलता है। From where do you get water? आपको पानी कहाँ से मिलता है? Put a circle around those places that are either in your house और अराउंड इट। अब आपको ऐसे प्लेस पे सर्कल लगाना है जहाँ या तो वो आपके घर में है या वो आपके घर के आसपास है। जैसे टैप होता है तो घर के अंदर होता है तो उस पर भी लगाना है, और जो चीज़ घर के आसपास है, किसी के घर के आसपास कोई लेक हो सकती है तो उस पर लगाना है। वेल, कुआं जो होता है, ट्यूबवेल जो गांव में रहते हैं, हो सकता है उनके घर के आसपास ट्यूबवेल भी हो, पॉन्ड कोई तालाब हो, वाटरफॉल हो, हैंडपम्प तो घर में भी होता है, घर के आसपास भी होता है, रिवर किसी नदी के पास किसी का घर हो, स्टीम जहाँ से पानी निकलता है पहाड़ में से या ज़मीन में से वो स्टीम होते हैं, वहाँ पे अगर किसी का घर है तो उसको वहाँ पे निशान लगाना है। टैप तो जब सबके घर में होता ही है। टैंक अगर है तो उस पर निशान लगाना है। किसी का घर सी समुद्र के पास में है तो उस पर हॉट वाटर स्प्रिंग, और किसी का अगर घर हॉट वाटर स्प्रिंग जहाँ से गर्म पानी निकलता है, गर्म पानी का जो झरना होता है, अगर उसके पास में है तो उस पर आपको सर्कल लगाना है। Have you seen hot water coming out of the ground? Where? क्या आपने कभी देखा है गर्म पानी जो ज़मीन से निकलता है? देखा है तो बताइए कहाँ देखा है। अगर आपने देखा है तो आप इसमें यस लिख सकते हैं और अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसमें नो लिख सकते हैं। Does any river flow through your village और सिटी? कोई ऐसी रिवर जो आपके गांव या शहर के आसपास से बहती है? If yes write its name. तो ये है गंगा। अगर आपके घर के आसपास कोई दूसरी नदी है तो आप उसका नाम भी इसमें लिख सकते हैं। Do you know the name of any rivers? और कौन सी नदियों के नाम आपको आते हैं वो आपको यहाँ पे लिखने हैं, जैसे गंगा, ताप्ती, यमुना, कावेरी, इंदस। इसके अलावा बहुत को हैं, जैसे ब्रह्मपुत्र है, अगर आप वो चाहें तो वो लिख सकते हैं। आगे चलते हैं, आपके लिए कुछ क्वेश्चन आंसर है, इनको देख लेते हैं एक बार। फर्स्ट क्वेश्चन है, at home where do you get drinking water from? घरों में आपको पीने का पानी कहाँ से मिलता है? आंसर है we get drinking water from pipelines. घरों में हमको पीने का पानी पाइपलाइन से मिलता है। Do you have to go far to get water? क्या आपको दूर जाना पड़ता है पानी लेने के लिए? How much time does to take to bring the water? तो आपको कितना टाइम लगता है जाने के लिए? बच्चों, जब पानी हमारे घर में पाइपलाइन से आता है तो हमको दूर तो नहीं जाना पड़ता है, तो no. Do your neighbour bring water from the same place? क्या आपके नेबर्स जो हैं, पड़ोसी हैं, वो भी सेम जगह से ही पानी उनके घर में आता है या लाते हैं? तो इसमें आंसर है यस। अगर हमारे घर में पाइपलाइन से आता है तो हमारे पड़ोसी के घर में भी पाइपलाइन से ही पानी आता है। Why do we need to store water? हमको पानी को स्टोर करने की ज़रूरत क्यों होती है? आंसर है we need to store water so that it is available easily for consumption when there is no direct supply of water. जब पानी की डायरेक्ट सप्लाई जिस टाइम पे ना हो रही हो उस टाइम पे हम स्टोर किया हुआ पानी यूज़ कर सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, who fetches and store water in your house? आपके घर में पानी को कौन स्टोर करता है? इसका आंसर है my parents. आप सब तो बच्चों हैं, बच्चे हैं, आपके घरों में भी तो आपके पेरेंट्स ही करते हैं ना store. Are there certain people who are not allowed to take water from there? क्या कोई ऐसे भी पीपल्स हैं जो अलाउ नहीं करते जहाँ से आपको पानी मिलता है वहाँ से लेने के लिए? तो ऐसे कोई नहीं है, सबको, सबके घर में पाइपलाइंस आती है और सबको ये अलाउ है। आगे है बच्चों, colour the picture of those containers which you use for storing water. आपको यहाँ पे कुछ कंटेनर्स दिए गए हैं जिन्हें आपको कलर करना है, जिनमें आपको, जिनमें आप लोग पानी स्टोर कर सकते हैं।
In your notebook draw pictures of any other containers. और अपनी नोटबुक में आपको और भी पिक्चर्स ड्रॉ करनी है कंटेनर्स की which are used for storing water, जो कि पानी को स्टोर करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। Write their names as well, और आपको उनके नाम भी लिखने हैं। Take a look at the pictures. If we fill them with water which will contain the least water. आपको एक बार इस पिक्चर को देखना और बताना है कि अगर हम इन कंटेनर्स में पानी भरते हैं तो सबसे कम पानी किसमें आएगा। तो जिसको मैंने सर्कल कर रखा है वो सबसे छोटा कंटेनर है, तो उसमें ही सबसे कम पानी आएगा। तो हमने लिख दिया jar. Which will contain the most water, और किसमें सबसे ज़्यादा पानी आएगा। How could you tell, और आप ये सब कैसे बता सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा पानी किसमें आएगा? देखिए बच्चों, ये सबसे बड़ा है बकेट, तो सबसे ज़्यादा पानी बकेट में आएगा। और हम ये कैसे बता सकते हैं? हम इन सब कंटेनर्स के साइज़ को देख के बता सकते हैं कि किसमें पानी कम आएगा और किसमें पानी ज़्यादा आएगा। नेक्स्ट है Chutki is confused. Hiren and Chutki were feeling very thirsty. Hiren और छुटकी बहुत ज़्यादा प्यासे थे। Their uncle gave both of them mango panna in steel tumbler. उनके अंकल ने उनको मैंगो पन्ना दिया, स्टील टम्बलर होते हैं स्टील के गिलास में। But Chutki wanted the drink only in a glass tumbler. लेकिन छुटकी को किसमें चाहिए था? उसको चाहिए था कांच के गिलास में। Her uncle poured the panna into a glass tumbler. तो उसके अंकल ने क्या किया, पन्ने को इस कांच के गिलास में डाल दिया। But Chutki was not happy. लेकिन इस बात से छुटकी खुश नहीं थी। शी कंप्लेन, उसने शिकायत की, uncle you have given me less panna, कि आपने मुझे कम पन्ना दिया है। What do you feel, did Chutki's glass tumbler have less panna? आपको क्या लगता है बच्चों कि जो छुटकी कांच का गिलास है इसमें पन्ना कम है? तो बच्चों देखो, पन्ना तो अंकल ने दूसरे गिलास में से ही इसमें डाला है, तो जो इनकी कैपेसिटी है वो तो सेम है, लेकिन जो इन लोग इन गिलास की जो बनावट है वो अलग-अलग है। स्टील का गिलास लंबा है और कांच का गिलास थोड़ा छोटा है, लेकिन एक चौड़ा है, कांच का गिलास चौड़ा है और इसकी चौड़ाई कम है स्टील के गिलास की, इसलिए छुटकी को ऐसा फील हो रहा है। Given in the grid are some places where water is found. इस ग्रिड में कुछ प्लेसेस दिए गए हैं जहाँ पर हमको पानी मिलता है। फाइंड सेवन ऑफ देम, उसमें से सेवन आपको ढूँढने हैं and put a circle around each, और उनके चारों तरफ सर्कल लगाना है। One has already been done for you, और एक आपके लिए पहले से ही किया गया है। तो बच्चों इसमें जो सेवन प्लेसेस है वो है waterfall, lake, sea, well, rain, pond, tap. इन सबसे हमको पानी मिलता है।
नेक्स्ट है बच्चों, in every row put a circle around one that is different from the other. आपको सर्कल लगाना है उस चीज़ के ऊपर जो दूसरे से डिफरेंट है। Also tell how it is different, और आपको ये भी बताना है कि डिफरेंट कैसे है। फर्स्ट रो में है river, mountain, lake, pond, spring. इसमें से जो माउंटेन है वो डिफरेंट है क्योंकि बाकी सारी जगह वो है जहाँ से हमको पानी मिलता है, लेकिन माउंटेन अलग चीज़ होती है, वो तो पहाड़ को बोलते हैं। सेकंड रो है bathing, washing cloth, swimming, combing hair, kneading dough. तो बच्चों ये जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं इनमें सब में पानी की ज़रूरत होती है, बस एक को छोड़कर, वो है कॉम्बिंग हेयर, इसलिए कॉम्बिंग हेयर अलग हो गया। नेक्स्ट रो है fish, duck, monkey, crocodile, tortoise. इसमें बच्चों सब ये Water एनिमल है, बस एक को छोड़कर मंकी Water एनिमल नहीं है। नेक्स्ट रो है car, boat, bus, train, bicycle. इनमें से बोट एक Water ट्रांसपोर्ट है और बाकी सभी ये लैंड ट्रांसपोर्ट है। नेक्स्ट चलते हैं fun with colour. Take a paper and fold it in the middle. आपको एक पेपर लेना है, उसको मिडल बीच में से फोल्ड कर देना है। Now unfold it, अब उसको अनफोल्ड करना है and put some drop of different colour on it, और अलग अलग तरह के कलर की कुछ ड्रॉप्स उस पर डालनी है। Fold the paper again, paper को दोबारा से फोल्ड करना है एंड प्रेस it, और उसको प्रेस कर देना है। अनफोल्ड द पेपर, फिर पेपर को अनफोल्ड करना है। Look what you have made, और फिर देखना है आपने क्या बनाया है। ये एक्टिविटीज़ बहुत अच्छी है, आपको इसको ज़रूर करके देखना चाहिए और आपको कुछ ना कुछ अच्छी ड्राइंग देखने को मिलेगी। ओके बच्चों, ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ठीक है बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि अगली वीडियोस आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ओके बच्चों, बाय।